किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे लहसुन के भाव में आखिर तेज़ी आएगी तो आखिर तेज़ी कब तक बनी रहेगी, कब आएगी, इस वीडियो में हम पूरी लहसुन की तेज़ी मंडी रिपोर्ट के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, आप हमारा वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें ताकि सभी जानकारी आपको इस वीडियो में समझ में आए। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं आखिर लहसुन के भाव में तेज़ी आने के क्या-क्या कारण निकल कर आ रहे हैं। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता होगा कि मार्च महीने में सभी के लहसुन निकल चुकी थी और मार्च महीने में लहसुन की सबसे ज़्यादा बिक्री मंडियों में होने लगी थी। देखा जाए तो मार्च महीने में किसान भाई भाई लोगों ने आधे से ज़्यादा लहसुन की बिक्री कर दी है। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हो, अभी किसान भाई लोगों ने अपना सभी लहसुन जो कि फर्स्ट ऊटी लहसुन की बुआई की थी, उन किसान भाई लोगों ने अपना लहसुन फर्स्ट ऊटी निकाल दिया है। और कई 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 जगह पर तो किसान भाई लोगों ने अपना देसी लहसुन भी निकाल दिया है। दोस्तों आपको आगे चलकर लहसुन के भाव में तूफानी तेज़ी देखने को मिलेगी, क्योंकि दोस्तों आपको अभी मैंने बताया कि फर्स्ट ऊटी लहसुन तो किसानों ने बेच ही दिया, इसके अलावा कुछ किसानों ने देसी लहसुन भी बेच दिया। यानी मार्च महीने में लहसुन में सबसे ज़्यादा बिक्री हुई, यानी मार्च महीने में सबसे ज़्यादा किसान भाई लोगों का लहसुन मंडियों में बिका। तो अब किसान भाई लोगों के पास लहसुन आधे से आधा ही मान लो, आधा ही रह गया है। तो दोस्तों अब आपको आगे चलकर लहसुन के भाव में तूफानी तेज़ी देखने को मिल सकती है। जैसा कि दोस्तों हमने भी चार बीघा देसी लहसुन, चार बीघा ऊटी लहसुन की बुआई की थी, तो हमने भी खुद चार बीघा ऊटी लहसुन को मार्केट में बेच दिया। तो आगे चलकर अब हमारे पास भी देसी लहसुन ही बचा हुआ है। इस प्रकार सभी किसानों की बात करें तो सभी किसानों ने अपना फर्स्ट ऊटी लहसुन बेच ही दिया, क्योंकि दोस्तों जो वह ऊटी लहसुन होता है उसको हम ज़्यादा समय तक रोक नहीं सकते हैं, इसलिए किसान भाई लोग उसको खेत से ही मंडियों में भर देते हैं। तो अब किसानों के पास केवल देसी लहसुन ही बचा हुआ है। तो दोस्तों जो बढ़िया क्वालिटी का माल है उसकी मांग बाज़ार में बढ़ने लगेगी। जैसा कि दोस्तों अभी मंडियाँ आज धुलेंडी हैं, बंद हैं, लेकिन आगे चलकर आपको मंडियाँ खुलती हुई नजर आएगी, तब आपको लहसुन के भाव में तूफानी तेजी देखने को धीरे धीरे मिलती रहेगी। दोस्तों इस साल ऐसा अनुमान बताया जा रहा है कि इस साल पानी की कमी होने के कारण लहसुन बहुत ही कम बुआई हुई थी, लेकिन आपको आगे चलकर लहसुन के भाव में तूफानी तेजी देखने को मिलेगी। एक तो बुआई का आधार कम है और आखिर लहसुन की मांग भी ज़्यादा होगी, तो लहसुन की मांग ज़्यादा होने के कारण आपको लहसुन के भाव में तूफानी तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो अगर आपके पास लहसुन का स्टॉक किया हुआ है, चाहे वह ऊटी लहसुन हो, चाहे अमेठा हो, चाहे विदेशी हो, चाहे वह फर्स्ट ऊटी लहसुन हो, तो आप इन सभी लहसुन को जब जब आपको मार्केट में तेज़ी मिले उस समय पर आप अपने लहसुन का तीन भाग करके आधा आधा भाग जब भी तेज़ी मिले उस तेज़ी में निकालते रहे, ताकि आपको अपने पैसों की अच्छी आमदनी भी होए और आपको पैसा भी अच्छा मिल जाए। तो दोस्तों आगे चलकर आपको अप्रैल महीने में आपको लहसुन के भाव में बढ़िया से बढ़िया तेज़ी देखने को मिलेगी। तो आप मार्च महीने में जो लहसुन बच गया है उसको अप्रैल महीने में बेचे या आने वाली तेज़ी में ज़रूर बेचे। दोस्तों, बताई हुई जानकारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय जवान, जय किसान।